क्या पति पत्नी के बीच लड़ाई झगड़े होते हैं? अब आप बोलेंगे कि ये कैसा सवाल है, जहां प्यार होता है वहां तो छोटी मोटी लड़ाइयां तो होती ही है, लेकिन क्या वो लड़ाई इतनी बढ़ जाती है कि एक दूसरे पर हाथ उठा देते हैं? तो कई बार न्यूज़ में हमें ये चीज़ें देखने और सुनने को मिल जाती है और आपने आसपास भी ऐसी चीज़ें सुनी ही होंगी। लेकिन क्या आपको पता है कि बॉलीवुड के सुपरस्टार aamir khan भी अपनी पहली पत्नी से जोरदार थप्पड़ खा चुके हैं? तो पूरा मामला क्या है, चलिए आपको इस वीडियो में बताते हैं। नमस्कार, NewsroomPost में आप सभी का स्वागत है। मैं आपके साथ कुणाल। वैसे आप लोगों को तो ये पता ही होगा कि बॉलीवुड के सुपरस्टार aamir khan कभी भी किसी शो या अवार्ड शो या पार्टीज में नहीं जाते हैं, लेकिन पहली बार वो मेहमान बनकर मशहूर कॉमेडियन kapil sharma के शो में पहुंचे और शो में उन्होंने अपनी पर्सनल लाइफ से प्रोफेशनल लाइफ को लेकर कई मजेदार बातें बताई। इसी बीच aamir khan ने बताया कि एक बार Ex wife रीना दत्ता ने उन्हें थप्पड़ मार दिया था। हालांकि aamir khan ने इसके पीछे की एक मजेदार घटना भी बताई। दरअसल kapil sharma के the great Indian Kapil show में aamir khan से पूछा गया था कि क्या वो लोगों के बिहेवियर को नोटिस करते हैं, तो जवाब में उन्होंने अपनी Ex wife रीना से जुड़ा एक मजेदार किस्सा सुनाया। aamir khan ने कहा, मेरे बड़े बेटे जुनैद का जन्म होने वाला था और उस वक्त रीना जी लेबर पेन में थी। हम हॉस्पिटल में थे और एक अच्छे पति के तौर पर मैं उनके साथ ब्रीथिंग एक्सरसाइज करवा रहा था। जब उनका लेबर पेन बढ़ा तो मैंने उन्हें ब्रीथिंग एक्सरसाइज के जरिए शांत कराने की कोशिश की। तब उन्होंने मुझे जोरदार थप्पड़ मार दिया और कहा कि ये बकवास बंद करो, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। aamir khan ने यह भी बताया कि दर्द में रीना ने उनका हाथ भी काट लिया था। aamir khan ने आगे बताया, उस वक्त मैंने नोटिस किया कि जब रीना जी को बहुत ज्यादा दर्द होता था तो वो उनके चेहरे का एक्सप्रेशन बिल्कुल अलग हो जाता था। खैर, आपको बता दें कि aamir khan और रीना दत्ता की शादी के बाद 16 सालों तक साथ रहे, लेकिन इसके बाद दोनों एक दूसरे को तलाक देकर अलग हो गए थे। आमिर और रीना के दो बच्चे हैं जिनके नाम जुनैद और ईरा खान हैं। रीना दत्ता से अलग होने के बाद aamir khan ने किरण राव से दूसरी शादी रचाई थी, लेकिन ये रिश्ता भी ज्यादा दिनों तक नहीं चल सका और 15 साल साथ रहने के बाद दोनों ने एक दूसरे को तलाक दे दिया था। तो ये था वो aamir khan की जिंदगी से जुड़ा हुआ एक मजेदार किस्सा। तो आपको ये कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और देखते रहिए NewsroomPost.